देश में इन दिनों बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा जोर सोर से दिया जा रहा है बेटियों को लेकर सरकार भी लगातार कई योजनाय चला रही है लेकिन बेटियों को लेकर एक हॉस्पिटल में जो किया है उसकी लोग जम कर तारिफ कर रहे हैं एक हॉस्पिटल ने घूशना की है कि अगर उनके यहां बेटी जन्मी तो परिवार से एक पैसा नहीं लिया जाएगा सोसल मेडिया पर यूजर्स इस पहल की तारिफ कर रहे हैं आए जानते हैं क्या है पूरा मामला आमतोर पर बेटा जन्मी या फिर बेटी हॉस्पिटल वाले अपने फीज जरूर लेते हैं लेकिन एक हॉस्पिटल ने कहा है कि अगर उनके यहां कोई महिला बेटी को जन्म देती है तो परिवार वालों से एक रूपय भी नहीं लिया जाएगा बताया जा रहा है कि यह हॉस्पिटल 36 गड़ की राजधानी रायपूर में इस्थित है शिबाला जी सुपर स्पैसिलेटी अस्पताल ने खूशना की है कि अगामी 15 फरवरी स्थे उनके यहां किसी महिला ने बेटी को जरन दिया तो एक भी पैसा नहीं लिया जाएगा उसी दिन हॉस्पिटल के 12 साल पूरे होने जा रहे हैं लिहाजा हॉस्पिटल ने इस तरह के फैसले लिये है इधर आयस आफिसर अवनी सरन ने हॉस्पिटल परसासन के इस पहल की तारिफ की है अवनी सरन ने ट्विट करते हुए लिखा राइपुर के बालाजे अस्पताल में बेटी का जन्म होगा तो अस्पताल में एक रुपए भी नहीं लगेगा अथ्थुत कदम अस्पताल से चुड़े सभी महानु भाव का शुक्रिया वहीं सोशल मीडिया यूजर्स भी इस फैसले की तारिफ कर रही है किसी का कहना है कि यह सांदार पहल है वहीं एक यूजर्स का कहना है कि यह अथ्थुत अनुकरनी है विरो रिपोर्ट आईपियन विरो रिपोर्ट आईपियन